आप सभी का फेवरेट शो yeh hai chahatein की कहानी में आज रात के एपिसोड की शुरुआत होगी हॉस्पिटल से, जहां पर शारदा अपना ट्रीटमेंट करा रही होगी और हॉस्पिटल में आहाना काफ़ी ज़्यादा बोर हो रही होगी। वो अपनी माँ यानी कि शारदा को देखते हुए कहेगी कि मम्मी जी, मैं आपके लिए प्रे करने मंदिर जा रही हूँ और इसलिए मैं आपसे थोड़ी देर बाद मिलती हूँ। साथ ही साथ मिश्का भी उसके साथ चली जाएगी क्योंकि महिमा के साथ उन लोगों को घुटन हो रही होगी और हॉस्पिटल में उनका रुकने का मन भी नहीं करेगा। दूसरी तरफ महिमा इन दोनों को जाता देख सोचती है कि कहाँ फंस गई मैं, अगर सारांश का चक्कर नहीं होता और इसकी प्रॉपर्टी का चक्कर नहीं होता तब मैं इनको बताती कि आखिर मैं क्या चीज़ हूँ। लेकिन तभी वो सारांश को देखती है और सोचती है कि चलो कम से कम इस कमरे से तो बाहर निकला जाए। वो सारांश से कहती है कि चलो बच्चा, तुमने बहुत देर से कुछ नहीं खाया है, मैं तुम्हें कुछ खिला देती हूँ। सारांश साफ इनकार कर देता है और कहता है कि नहीं, मुझे सिर्फ दादी के पास रहना है, मुझे कहीं नहीं जाना। शारदा समझाते हुए कहती है सारांश को कि नहीं बेटा, भूखे नहीं रहते, जाओ जाकर कुछ खा लो। ये बात मान जाता है सारांश और महिमा के साथ वो बाहर की तरफ जाने लगता है। जैसे ही कमरे में शारदा अकेले होती है, प्रिशा मौके का फ़ायदा उठाती है और झट से अंदर आकर के उसके गले लग जाती है। रूम में जिस तरीके से प्रिशा आती है वो देखकर rudraksh बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, क्योंकि अगर प्रिशा की कोई भी गलती की वजह से उन दोनों का प्लान खुल गया तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन जैसे ही शारदा के गले लगती है प्रिशा, वो उसे इशारे से मना कर देती है और प्रिशा को गले लगने देती है। बाद में शारदा प्रिशा को देखती है और कहती है कि तुम यहाँ क्यों आई हो। प्रिशा बोलती है कि माँ, आप मेरी भी माँ हो, rudraksh से मेरी लड़ाई है, जो भी हमारी बात है वो हम दोनों के बीच की बात है। इसका मतलब ये नहीं कि अब से आपका मेरा कोई रिश्ता नहीं या फिर आप मेरी माँ नहीं, आप हमेशा मेरी माँ थी और रहोगी। प्रिशा यहाँ पर शारदा के साथ बहुत ही ज़्यादा इमोशनल बात करती है और शारदा प्रिशा से कहती है कि देख, मैं जानती हूँ कि जैसा तू दिखा रही है वैसा कुछ भी नहीं है, मुझे पता है ज़रूर तुम मुझसे कुछ छुपा रही है। तभी उसका नज़र प्रिशा के हाथ पर पड़ती है जिस पर पट्टी बंधी होती है। वो उससे पूछती है कि बेटा ये क्या हो गया, तुम्हारे हाथ में पट्टी क्यों बंधी है? प्रिशा कहती है कुछ नहीं माँ, थोड़ा सा जल गया। और rudraksh ये देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। शारदा प्रिशा की तरफ देखती है और कहती है कि तुम्हें ये सब किया मैं मान ही नहीं सकती, तुम इतना गलत कैसे कर सकती हो? जब तुमने सबको सही करना सिखाया तो तुम खुद इतना बड़ा गलत डिसीजन कैसे ले सकती हो? ज़रूर कोई बात है, तुम मुझसे छुपा रही हो प्रिशा, लेकिन मैं तुमसे वादा करती हूँ कि तुम मुझसे अपनी कोई भी बात शेयर कर सकती हो, मैं तुम्हारी माँ ही तो हूँ।
प्रिशा कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, आप तो माँ हैं, इसलिए आपका दिल कुछ भी मानने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप सोच रही हैं, मैं कुछ नहीं छुपा रही और रुद्राक्ष से मुझे नफरत है, नफरत। ये कहकर प्रिशा वहाँ से चली जाती है। पीछे पीछे रुद्राक्ष आता है और शारदा से कहता है कि माँ आप दो मिनट अपना ख्याल रखिएगा, मैं बस अभी आया। शारदा रुद्राक्ष को जाता देख अपने आप से बातें करती है और कहती है, मैं जानती हूँ रुद्र, तू कितना भी छुपा ले, लेकिन तेरी आंखों में जो प्रिशा के लिए आज भी प्यार है वो मैं देख सकती हूँ। तू जिस तरीके से उसकी फ़िक्र करता है, मैं मान ही नहीं सकती कि तुम दोनों के बीच में नफ़रत है, तुम दोनों का रिश्ता ख़त्म हो चुका है। और मैं ये भी जानती हूँ कि तू अभी भी उसी से मिलने गया है, चाहे कुछ हो जाए मुझे नहीं पता तुम दोनों के बीच क्या चल रहा है, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि तुम दोनों कभी एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते। दूसरी तरफ रुद्राक्ष प्रिशा के पीछे जाता है और उससे पूछता है कि आखिर तुम्हारे हाथ को क्या हुआ है, और यहाँ पर Yuvraj भी आ जाता है। Yuvraj प्रिशा को देख कर कहता है कि न जाने मैंने तुम्हें हॉस्पिटल में कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा और तुम यहाँ पर हो। तुम मुझे पहले ही बता देती कि तुम यहाँ पर आ रही हो तो मैं कम से कम इतनी मेहनत तो नहीं करता। लेकिन जैसे ही Rudraksh come back to the point आता है, वो पूछता है कि तुम्हारा हाथ कैसे जला, बताओ मुझे क्या हुआ है। यहाँ पर Yuvraj बीच में आता है और कहता है कि ये तुम्हारे चक्कर में हुआ है। रुद्राक्ष कहता है साफ साफ बताओ आखिर क्या हुआ है। आगे Yuvraj कहता है कि मैडम जी ने जानबूझकर अपना हाथ जला लिया ताकि तुमसे और तुम्हारी माता श्री से मिलने वो यहाँ हॉस्पिटल आ पाए। जैसे ही रुद्राक्ष ये बात सुनता है वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और वो प्रिशा को अपने सीने से लगा लेता है। Yuvraj इन दोनों को देखकर मन ही मन कहता है कि वाह पिल्लई, अभी तो तू इसका हस्बैंड था और अब तुझे एकदम साइड कर दिया कि जैसे तू कुछ है ही नहीं। यही फ़र्क है नकली पति और असली पति में। ये कहकर Yuvraj उन दोनों को हक करने देता है और दूसरी तरफ मुंह घुमाता है। तभी वो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि saransh कैंटीन जाने के रास्ते में महिमा से कहता है कि मुझे वॉशरूम जाना है। महिमा खड़ी रहती है वॉशरूम के बाहर, लेकिन काफ़ी टाइम हो जाता है और फिर saransh निकल कर आता है। वो पूछती है हो गया तुम्हारा सुसु? saransh कहता है कि नहीं, सुसु नहीं आया। महिमा कहती है तो तुम इतनी देर से क्या कर रहे थे? saransh कहता है कि दरअसल मेरे साथ ऐसा अक्सर हो जाता है कि सुसु कहीं अटक जाता है और जब तक गाना नहीं गाता कोई तो मुझे सुसु नहीं आता, तो आप मेरे लिए गाना गाओ। महिमा बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज़ होती है और वो कहती है कि मैं बॉयज़ वॉशरूम के बाहर खड़े कह होकर कैसे गाना गाऊं? तो saransh कहता है आप एक काम करो, आप रुद्र को ही बुला लाओ, वो ही मुझे सुसु कराएगा और मेरे लिए गाना भी गाएगा। महिमा को भी ये बात सही लगती है। वो कहती है कि ठीक है, तुम दो मिनट यहीं रुको, मैं rudraksh को बुला करके लाती हूँ। रास्ते में जाते जाते महिमा सोचती है कि ये क्या अच्छी मुसीबत है कि गाने के बिना सुसु नहीं आता, अजीब ही है ये saransh भी। दूसरी तरफ प्रिशा और rudraksh जैसे ही हक कर रहे होते हैं, rudraksh को और प्रिशा को नज़दीक देखकर युवराज अपना मुंह दूसरी तरफ घुमा लेता है। तभी वो देखता है कि सामने से महिमा आ रही होती है और वो देखकर बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है। वो सोचता है कि अगर महिमा ने rudra preesha को एक दूसरे को हक करते हुए देख लिया तो सारा जो प्लान है वो चौपट हो जाएगा और महिमा को सब चीज़ के बारे में पता चल जाएगा। वो बिना कुछ करे फ़ौरन दौड़ता है और महिमा के आने से पहले रुद्र और प्रिशा को अलग करता है और ख़ुद प्रिशा के गले लग जाता है। ये देखकर rudraksh बुरी तरह जल जाता है और उसे मारने के लिए दौड़ता है। तभी युवराज कहता है कि अबे हाथ पीछे कर और उधर देख, महिमा आ रही है। अगर उसने देख लिया ना तो सारा का खेल धरा का धरा रह जाएगा। जैसे ही महिमा आती है वो rudraksh को कहती है कि तुम चलो, saransh को तुम्हारी ज़रूरत है, उसे सुसु नहीं आ रहा है, वो कह रहा है कि रुद्र आके गाना गाएगा। तभी उसकी नज़र प्रिशा पर पड़ती है, वो कहती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। तब युवराज महिमा को कहता है कि दरअसल मेरी प्रिंसेस मेरे लिए पकौड़े बना रही थी और तभी उसका हाथ जल गया, तो मैं उसकी बहुत केयर करता हूँ, इसलिए मैं उसे फ़ौरन हॉस्पिटल ले आया। यहाँ पर प्रिशा भी युवराज का साथ देती है और कहती है कि हाँ, ये मेरा बहुत ख्याल रखते हैं और इसीलिए इन्होंने कहा कि मुझे ट्रीटमेंट के लिए हॉस्पिटल जाना चाहिए तो हम यहाँ आ गए। ये बातें देखकर महिमा को बहुत ज़्यादा चिढ़ मचती है और वो कहती है कि बस अब बहुत हुआ, तुम यहाँ से चलो rudraksh, और rudraksh को लेकर के वहाँ से चली जाती है और उधर युवराज और प्रिशा भी चले जाएंगे। अगली सुबह आप देखेंगे कि सभी लोग नाश्ते की टेबल पर बैठकर ब्रेकफास्ट कर रहे होंगे। तभी वहाँ पर प्रिशा की एंट्री होती है और प्रिशा को देखकर वहाँ मौजूद हर कोई काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है। अहाना उठती है और कहती है कि how dare you, इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई खुराना हाउस में कदम रखने की। प्रिशा यहाँ पर कहती है अहाना को कि हो गया तुम्हारा, वैसे तो तुम्हें बड़ों की शर्म है ही नहीं, कम से कम बच्चों का ही लिहाज कर लिया करो, और वैसे भी मुझे यहाँ आने का शौक़ नहीं है और तुमसे बात करने का तो बिल्कुल भी नहीं, मैं यहाँ आई नहीं हूँ, मुझे बुलाया गया है। ये बात जैसे ही प्रिशा कहती है हर कोई बहुत शॉक्ड हो जाता है और saransh दौड़ कर उसके पास जाता है और कहता है कि वाओ मामा, आपने मेरे लिए इतना बड़ा सरप्राइज प्लान किया, thank you so much, I love you and miss you a lot. उसके बाद यहाँ पर शारदा खोलती है बड़ा राज और कहती है कि हाँ, प्रिशा खुद नहीं आई, इसको मैंने यहाँ बुलाया है और यही हो जाएगा आज रात के शो का दी एंड। उसके बाद कौन सा नया ट्विस्ट लेकर आती है शारदा इस कहानी में आपको बताएंगे अपनी अगले रिपोर्ट में।